स्वागत है आपका अपने चैनल Eklavya Study Point पे और मेरा नाम है सचिन और आज की इस वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आज हम बात करने वाले हैं। जैसा कि आप सामने देख ही सकते हैं कि लास्ट थ्री मंथ्स में ऐसे पढ़ोगे तो पक्का बनोगे टॉपर। तो आपको आज मैं, आपको पता है मैं ज़्यादा ऐसी वीडियो बनाता नहीं हूँ, मैं तभी बनाता हूँ जब सच में इस चीज़ की ज़रूरत होती है। मतलब हम मेनली फोकस इस चीज़ पे रखते हैं कि कैसे हम ज़्यादा से ज़्यादा आपको आपका मटेरियल प्रोवाइड कर पाएँ और आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी प्रैक्टिस अच्छे से कर पाएँ। हम ऐसी वीडियो तभी बनाते हैं जब ज़रूरत पड़ती है। तो वो मेरे को लगता है कि अब ज़रूरत है इस चीज़ की कि लास्ट तीन महीने में कैसे पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये जो टाइम अब आपके पास बचा है, फरवरी का महीना आपको पता है अब स्टार्ट हो जाएगा कल से, फरवरी, मार्च और अप्रैल, ये तीन महीने ही हैं आपके पास और मई से आपको पता है आपके एग्जाम्स होंगे, ठीक है। तो ये लास्ट तीन महीने में आपको कैसे पढ़ना है कि आप टॉपर पक्का बन जाओ, ठीक है, क्योंकि हर कोई चाहता है आज के टाइम पे कि हर कोई टॉपर बने। तो आप ये कैसे पढ़ोगे कि आप टॉपर बन जाओ, तो आइए वीडियो को आप एंड तक देखना, आपको जरूर समझ में आ जाएगा। सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि जो बच्चे ये पूछते हैं कि हमें नोट्स कहाँ से मिलेंगे, हमें नोट्स पढ़ने हैं, तो आपको नोट्स हमारी वेबसाइट पे मिलेंगे। उसके लिए आप, अगर आपको नहीं पता वेबसाइट पे कैसे जाना है, तो उसका पहला स्टेप ये है कि आपको गूगल खोलना है, गूगल पे सर्च बार पे जाना है और लिखना है Eklavya Study Point dot com. उसके बाद सेकंड स्टेप आपके सामने होगा, आपके सामने जो ये वेबसाइटें खुलेंगी उसमें से सबसे ऊपर जो होगी Eklavya Study Point dot com, ये हमारी वेबसाइट होगी, इस पे जाना है। फिर स्टेप थ्री जो होगा आपके सामने हमारा होम पेज खुल जाएगा। ये तीन लाइनें आपको दिख रही होंगी, इस पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कैटेगरीज आ जाएंगी। आपको अपनी क्लास सेलेक्ट करनी है, अगर आप ट्वेल्थ में हो तो ट्वेल्थ पे सेलेक्ट कर लेना, टेंथ में हो तो टेंथ पे कर लेना, ठीक है। तो ट्वेल्थ क्लास में जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने क्लास ट्वेल्थ के सब्जेक्ट की कैटेगरी आ जाएगी। आपको जिस भी सब्जेक्ट के नोट्स पढ़ने हैं आप जाके क्लिक कर देना, नोट्स चैप्टर वाइज आपके सामने आ जाएंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ और आपको बताना चाहूंगा आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं अगर आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो तो। तो फरवरी का जो आपका महीना कल से स्टार्ट होगा, इसके लिए क्या प्लानिंग होनी चाहिए कि आप अपने एग्जाम आते आते तब तक आपका दिमाग टॉपर जैसा हो जाए और आप पूरी तरीके से प्रिपेयर हो जाओ, ठीक है। तो फरवरी, मार्च और अप्रैल, ये जो तीन महीने हैं, तीनों महीने के हिसाब से आपको मैं अलग-अलग महीने के लिए अलग-अलग स्ट्रेटजी बताने वाला हूं, उसी को फॉलो करना। फरवरी का जो महीना है, एक तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जितनी भी वीडियोस हैं आपके पास, जो भी सब्जेक्ट है, हमने यहाँ पे Hindi, English, physical education, geography, pol science, history, लगभग जो आर्ट्स में सब्जेक्ट होते हैं हमने सब करवा रखे हैं, ठीक है। तो आपको वीडियोस को कम से कम दो बार देखना है। दिन में अपना एक टाइम टेबल बना लो कि आपको इस सब्जेक्ट की वीडियो देखनी ही देखनी है, ठीक है, क्योंकि वीडियो आपका एक तो टाइम बचाती है, ठीक है। अगर इस टाइम पे आप पूरी NCERT उठा के बैठोगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा और सर घूम जाएगा, फिर बंद करके आप लेट जाओगे या मोबाइल उठा लोगे। तो आपको वीडियो देखनी है क्योंकि वीडियो में आसान तरीके से उस चीज़ को समझाया गया है। तो एक तो पहला काम आपको पूरी फरवरी में ये करना है, कम से कम दो बारी वीडियोस आपको देखनी है। और अगर आपको कोई दिक्कत हो ढूंढने में तो लिंक हम आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे।
दूसरी चीज आपको क्या करनी है, लर्न अनटच्ड टॉपिक्स, यानी कि इसका मतलब ये है कि ऐसे टॉपिक जिनको अभी तक आपने हाथ नहीं लगाया था। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप पोल साइंस पढ़ते हो, आपने हो सकता है कोई ना कोई ऐसा टॉपिक छोड़ दिया हो जो आप सोच रहे होंगे यार अभी इसको छोड़ देता हूँ, इसको मैं बाद में कर लूंगा, तो वो टाइम अब आ चुका है। फरवरी में आपको उन टॉपिक्स को ज्यादा से ज्यादा फोकस रख के करना, ठीक है, कि जो टॉपिक अभी तक तुमने हाथ भी नहीं लगाए थे, ठीक है, जो बिल्कुल तुमने पढ़े नहीं थे, उन टॉपिक्स को पढ़ लेना। यही टाइम है, क्योंकि एग्जाम टाइम पे जब कुछ नया पढ़ने जाओगे तो पुराना भी भूल जाओगे। तो फरवरी का टाइम जो है सबसे बेस्ट है अनटच्ड टॉपिक्स को पढ़ने के लिए, ठीक है। तो लर्न अनटच्ड टॉपिक्स, वो तुम्हें पता होगा कि तुमने कौन से टॉपिक छोड़े हैं, उनको जरूर पढ़ना। फरवरी का टाइम है क्योंकि हर एक टॉपिक पढ़ना जरूरी है। आपके एमसीक्यूज आएंगे, आपके क्वेश्चंस आएंगे, तो आपको अगर टॉपर बनना है तो आपको वो टॉपिक भी पढ़ने होंगे जो आपने छोड़ रखे हैं। तीसरी चीज आपको क्या करनी है, रिमेनिंग टॉपिक्स, ये वही बात हो गई कि जो भी चैप्टर्स या जो भी जो आपके टॉपिक्स रिमेनिंग हैं उनको आप कर लीजिए, फरवरी का ही आपके पास में टाइम है, ठीक है। और attempt quiz and watch MCQ videos, ये आपको जरूर करना है। जो क्विज हमारी मोबाइल ऐप में आपको मिलता है, अगर आपको नहीं पता, आप एकलव्य ऑफिशियल मोबाइल ऐप हमारी डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर से। उसके अंदर हम सभी सब्जेक्ट्स के लिए क्विज वहां पे जो है आपके लिए लाते हैं, हर हफ्ते लाते हैं, संडे संडे वहां पे क्विज आते हैं, तो आप जाके क्विज जरूर अटेम्प्ट करना जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं। आप अपनी नॉलेज को चेक कर सकते हैं वहां पे जाके। और एमसीक्यूज वीडियोस आपके लिए डेली आ रही हैं कोई ना कोई सब्जेक्ट की, तो इन चीजों से ही आपकी नॉलेज बढ़ेगी, आपको पता चलेगा आपकी कितनी तैयारी है, क्योंकि आपके एग्जाम्स में एमसीक्यू क्वेश्चंस आपकी बारी बहुत सारे आने वाले हैं और यही आपको टॉपर बना भी सकते हैं, यही आपको टॉपर बनने से रोक भी सकते हैं। इसलिए क्विज और एमसीक्यू अटेम्प्ट करना बहुत जरूरी है। तो ये हमारा फरवरी का शेड्यूल रहेगा, समझ में आ गया। एक तो जो टॉपिक आपने अभी तक नहीं पढ़े थे वो पढ़ने हैं, रिमेनिंग चैप्टर्स या टॉपिक जो भी हैं आपको दोबारा से उसको पढ़ लेना है अभी, फिर टाइम नहीं मिलेगा क्योंकि मार्च में बिल्कुल भी मत जाना इन सब टाइम, इन सब चीजों के लिए। फिर आपको मैं टाइम में ये नहीं बोलूंगा कि आप इनमें देना, अपना फरवरी का टाइम है, आप इसमें दे सकते हो। और वीडियोस को दो बार देखना कम से कम, आपकी रिवीजन भी हो जाएगी इसी बहाने। अब हम चलते हैं अगले महीने मार्च की तरफ, एक कदम और आगे आप आ जाओगे, ठीक है, कह सकते हैं आप एक कदम और नजदीक आप अपने एग्जाम की तरफ आ जाओगे। तो मार्च के महीने में आपको क्या करना है, रिवाइज करना है अपना होल सिलेबस, जितना भी आपका सिलेबस है पूरा उसको रिवाइज करना है। अब रिवाइज कैसे करना है, फोकस ऑन वीक टॉपिक्स, जिन टॉपिक में आपको लगता है आप कमजोर हो उन पे ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करो, उनको लिख लिख के याद करो, उनको समझो है क्या, उनके लिए आप वीडियोस देखो, उनके लिए आप गूगल करो, कुछ भी करो, जिन टॉपिक्स में वीक हो उनको करो, उनको पकड़ो, ठीक है। कि आपको लगता है कि अब मेरा सिलेबस पूरा हो गया है, पर एक या दो टॉपिक ऐसे हैं जो मुझे लगता है यार इनमें मैं वीक हूँ। जैसे कोई हिस्ट्री पढ़ता है तो वो सोचता होगा यार ये जो सूफीवाद वाला चैप्टर है या ये जो सूफी वाला जो टॉपिक है ये मुझे बहुत ज्यादा मुझे हार्ड लगता है, मैं इसको कैसे करूं। वो अभी ही उसको कर लो, लास्ट में करोगे तो वो नहीं हो पाएगा।
वो आपको अपने मार्च महीने में स्टार्ट हो, चाहे तो आप ये चीजें लिख भी लेना, आपको मैं बता रहा हूँ, बार-बार मैं नहीं बताऊंगा, ये वीडियोस मैं डेली डेली नहीं बनाता, सिर्फ मैं तभी बनाता हूँ जब काम जरूरी होता है, ठीक है। तो फोकस ऑन वीक टॉपिक्स, जिन टॉपिक्स में आप वीक हो उन पे फोकस करना। उसके बाद go through NCERT final time, यानी कि लास्ट टाइम अब आपको एनसीईआरटी पढ़ने जाना है, इसके बाद आपसे कोई नहीं कहेगा कि एनसीईआरटी पढ़ लो। एनसीईआरटी आपको पता है सबसे बेस्ट बुक है, एनसीईआरटी से ऊपर कोई बुक नहीं है, और आपको एनसीईआरटी फाइनल टाइम जरूर पढ़नी है मार्च के अंदर, ठीक है। अप्रैल में एनसीईआरटी पढ़ने मत जाना, मार्च में आप अपनी एनसीईआरटी पढ़ोगे, पूरी रीडिंग करोगे चैप्टर की, आपको पता चल जाएगा कि आपने कौन सा टॉपिक उसमें से छूटा हुआ है। वैसे मैंने बता दिया था आपको कि फरवरी में सभी छूटे हुए टॉपिक्स आप अपने कर लेना। मार्च में फाइनल टाइम हर चैप्टर की रीडिंग करना, ताकि छोटे से छोटी जो जानकारी है वो भी आपकी आंखों से दूर ना रहे, आपको एटलीस्ट आइडिया हो कि आपने वो पढ़ा था। रीडिंग बहुत काम आती है, मैं आपको बता रहा हूँ। हो क्या पता ऐसा हो जाए कि आप टॉपर बनने वाले हो और आपके चार या पांच एमसीक्यू आपको टॉपर बनने से रोक दें, और वो एमसीक्यू ऐसी जगह से आए हो जो आपको पढ़ना चाहिए था रीडिंग करके चैप्टर, वो आपने नहीं पढ़ा डीपली और वो एमसीक्यू वहां से आ गए। तो एनसीईआरटी जरूर पढ़ना, एनसीईआरटी से बाहर एमसीक्यू नहीं आएंगे तुम्हारे, एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ना मार्च में। और मार्च में जो वीडियोस, अब आप फरवरी में दो टाइम देख रहे थे, मार्च में उसको दो से बढ़ा के तीन कर देना, ठीक है, क्योंकि जितनी ज्यादा वीडियोस देखोगे सुना हुआ ज्यादा याद रहता है। मैं बार-बार बता रहा हूँ, रीडिंग से इतना याद नहीं रहेगा जितना आपको सुना हुआ याद रहेगा। प्लस हमने आपके लिए इंग्लिश के आप नोट्स देखोगे, आपको पूरे यूट्यूब पे कहीं ऐसे नोट्स नहीं मिलेंगे, क्योंकि उसमें हमने इस तरीके से बनाए हैं कि जो बच्चे की जेन्युइन प्रॉब्लम्स होती हैं उसको देखते हुए हम चाहते हैं तो आपके लिए हिंदी में समरी ऐसे ही पढ़ा देते पांच मिनट में, हमारा भी टाइम बचता आपका भी बचता, पर समझ में कुछ नहीं आता, एग्जाम में इंग्लिश में लिखना है हमें, तो इसीलिए हमने एनसीईआरटी को पूरी ढंग से पढ़ के अच्छे से आपके लिए इंग्लिश के नोट्स बनाए हैं, तो आप उनको जरूर देखना। जितने सब्जेक्ट की वीडियोस हैं एटलीस्ट दो से बढ़ा के उसको आप तीन कर देना, ताकि आपकी प्रैक्टिस ज्यादा से ज्यादा हो और रिवाइज करते टाइम आपका टाइम भी ज्यादा कंज्यूम ना हो। और लास्ट में एक यहाँ पे फैक्टर और काम करता है जो कि E Book का है। E Book किसी के लिए कंपलसरी नहीं है कि लेनी ही लेनी है, जो इंटरेस्टेड है, जो अपनी तैयारी को और बूस्ट करना चाहता है तो वो E Book ले सकता है। करेंटली अभी इंग्लिश की E Book अवेलेबल है जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स हैं जो कि Board Exam में आते हैं, एमसीक्यू क्वेश्चंस भी उसमें डाले गए हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप E Book को ले सकते हो, हमारे मोबाइल ऐप में ही आपको ऑप्शन मिलेगा E Book परचेज करने का। और धीरे-धीरे हम और सब्जेक्ट की ई बुक्स भी लाएंगे जिससे आप अपनी तैयारी और अच्छी कर पाओगे, क्योंकि उसमें क्वेश्चन आंसर की फॉर्म में वो E Book होगी, सिर्फ क्वेश्चन आंसर्स होंगे, ओनली क्वेश्चन आंसर्स और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स। तो ये मार्च का महीना हमारा ऐसे जाने वाला है, ठीक है, कि आपको जो है अपनी रिवीजन करनी है, वीक टॉपिक्स पे अपने फोकस करना है, एनसीईआरटी को final time chapter wise read करना है और कम से कम वीडियोस को दो से तीन बार देखना है। और E Book आपके ऊपर ऑप्शनल है, लेना चाहो तो ले सकते हो, नहीं लेनी तो आप ना लो। उसके बाद नेक्स्ट महीना आपका आएगा अप्रैल का। अप्रैल का महीना बहुत ज्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि ये वो अंतिम महीना होगा आपके Board Exam से एक महीने पहले का। इसमें सैंपल पेपर सॉल्व करने हैं। सैंपल पेपर्स आपको आपके जो स्कूल से सपोर्टिंग मटेरियल मिलते हैं, ठीक है, उसमें आपको जब आप देखोगे सपोर्टिंग मटेरियल तो आपको पीछे वहां पे कुछ क्वेश्चंस दिए जाते हैं, सैंपल पेपर्स आपको दिए जाते हैं, जिसमें वो अनसॉल्व भी होते हैं और सॉल्व वाले भी होते हैं। तो आप अनसॉल्व वाले सैंपल पेपर, जिसे मॉडल पेपर भी कहते हैं, वो आप जरूर देखना और उनको सॉल्व करने की कोशिश करना। सेकंड, आपको काम करना है सेल्फ टेस्ट, यानी कि आपको अपना खुद का टेस्ट लेना है। आपको कुछ क्वेश्चंस लिख लें, चाहे आप पर चैप्टर से दस क्वेश्चन लिख लेना, उनके आंसर्स बिना देखे खुद लिखना, ठीक है, क्योंकि देख के लिखने का कोई फायदा नहीं है, खुद लिखना और खुद उसको चेक करना, ये चीज मैंने पहले भी बता रखी है। और स्ट्रिक्टली चेक करना, या हो सके तो किसी अपने बड़े बहन भाई से चेक कराना। और सेल्फ टेस्ट बहुत जरूरी है, इसी से आपकी प्रैक्टिस बनेगी। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स, ये तो मोस्ट इंपोर्टेंट है, यही गेम चेंजिंग होते हैं। मतलब ये आपको मैं कह रहा हूं कि एवरेज स्टूडेंट से आपको टॉपर में बदल देंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर वो चीज होती है, क्योंकि इससे बाहर आपके क्वेश्चंस नहीं आएंगे। लॉन्ग क्वेश्चंस जितने भी होंगे आपके, जो भी होगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से अगर आप एक बार प्रैक्टिस कर लोगे, आइडिया लग जाएगा पेपर कैसा आता है, पेपर का फॉर्मेट क्या होता है, और आप उसको फिर अच्छे से लिख पाओगे। और उसके बाद आपको क्या करना है कि only focus how to write in exams. अप्रैल महीने में सिर्फ और सिर्फ आपका फोकस यही रहना चाहिए कि कैसे एग्जाम में लिखना है। अप्रैल महीने को खराब मत करना है एनसीईआरटी पढ़ने में या कुछ इधर उधर के कामों में, ठीक है। और एक चीज आपको मैं और बताना चाहूंगा कि हमारे एपिसोड्स भी आना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है, तब तक तो मैंने यहाँ पे लिखना भूल गया कि एपिसोड्स जो हमारे होते हैं उसमें मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स होते हैं जो हम करवाते हैं वीडियोज में, वो भी आपके आना स्टार्ट हो जाएंगे। तो एपिसोड्स को देखना है आपको, ठीक है। और ये आपका अप्रैल महीने का शेड्यूल रहने वाला है। इसके अलावा और कुछ भी मत करना। कभी आप एनसीईआरटी रीडिंग करने बैठो अप्रैल में, क्योंकि अप्रैल के जो वो तीस दिन होंगे वो आपके पास सिर्फ उसी लिए होंगे कि आपको ज्यादा से ज्यादा सैंपल पेपर्स, टेस्ट और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर करने हैं। यही चीजें आपको टॉपर बना देंगे आपके मई में होने वाले एग्जाम्स में, अगर आप इन सब चीजों को फॉलो करते हैं। बाकी हर किसी का अपना तरीका होता है पढ़ने का, मैंने आपको अपना तरीका बताया कैसे मैंने पढ़ा था। मैंने सेम यही टिप्स अपनाई थी अपने एग्जाम से तीन महीने पहले, तो आप अगर इनको अपनाते हो तो ज़रूर आपको इसका फ़ायदा मिलेगा। तो इस वीडियो में मुझे यही बताना था। वीडियो पसंद आई हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाले वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।